सबी देशवासियों को विन्य रतन सिंग का करांतिकारी जैबी सम्मानित साथियों आज का विशेश लाई 20 सहस्त को जैपुर में होने वाली रेली है उसके लिए रेली सब्द देखने मैंसा लगता है कि जैसे कोई राजनेतिक व्यवस्ता की रेली हो लेकिन मैं यह कहूंगा जैपुर में आने वाली वीशतारिक को जो होने जा रहा है वो सन्याय की आवाज है जो लगाता राजिस्थान से लेकर के पुरे देश में उठ रही है जी सवाज का नाम भाई भी मारी भारत एक्ता मिशन अजास हमाज पाल्टी कासिराम और हमारे नेता भाई तंसकर आजाद है साथियों इतनी घंटा घटना जो है लगातार राजिस्थान में हो रही है जी तंदर मेगवाल इंदर मेगवाल कार्टिक भील ओंपरकास रेगर पूजा भील जुनैद निसार ब्रातकार की इतनी घटना है पहलवानों के सोचन की इतनी घटना है लगातार हो रही है राजिस्थान को समझे आप राजिस्थान में से खेल है कि एक बार गेंद जो है वो कंग्रिस के पाले में चली जाती है और एक बार गेंद भारते जिन ता पाल्टी के पाले में चली जाती है वहा रहने वाले दलित आधिवासी अजब संक्याग पिछडे है उनका क्या अ कि यह बड़ा सवाल है और अगर यह सवाल जो है कि लोकतंतर में झेंडी लोकतंतर की अ accusher व्यवस्था जिन यह व्यवस्ता बबाब साब मिट करने इस्थापित की है। उस व्यवस्ता को समझे वाले लोग ना समझे कर बनकर बैठ जाएं तो बड़ा दुख दाई है गालö A. बाबा साब मेट करना पड़ेगा और तब कही जाकर विए समस्या को समधार आज अंबेड करवाद के नाम पर लगातार बड़ी लूट पार्ट पूरे देश में चल रही है बाबा साथ के बड़े-बड़े चीतर लगाकर यह का जाता है कि हम इनके अनुवाई हैं इनके विचारक हैं लेकिन अग्ते बलतकार में जाति के नाम पर हो रहे हैं मतका छोने के नाम पर हो रही है मुझे जानकारी मिली थी मैंने जब राइस्थान के साथ लुश्बात की तो साध्र गार्तिक भील के परिवार के लोग हैं पिषले नो महीने से अंदल पर बैठे हैं इस्तिति यहां तक है जाते परवाब इतना बढ़ गया है कि हत्या हो जाती है और सव को लेकर साथ साथ दिन हमारे लोग कि सड़क पर बैठ रहते हैं और आप समझें मुख मंत्री तो छोड़ दीजिए विधायक और वहां के मौजुदा एंपी तक संग्यान लेना नहीं आते हैं वह हमें अपनी हैसियत बताता है कि आपकी दलितों कि या दिवासियों की पिश्ड़ों की यह हैसियत है लगातार हुआ उठ रही है बीस तारिक को जैपूर में सोसित वंचीतों का एक परदर्सन है जिस भी साथी को यह लगता है वो कई किसी भी प्रद्थ का क्यों ना हो जो साथी कपाल है जा सकता है जैसे राष्टहन के मंद परदिश का साथी लिए Euh और तमाम जो परदेश राष्ट theoretically पास हमेरे साथ ही कारगताा है इनको लगता हो कि संद्धनिया summ effectiveness लोग लोग हैं जो यह समझते हैं कि नहीं आज देश की व्यवस्ता चिनिभीन हो रही है और जो कुछ देश में लोगतांत्री व्यवस्ता के तयात होना चाहे था वो नहीं हो रहा है उनसे भी कहता हूं कि आवाज को एक जुठोकर बुलंद करने का समय आ चुका है देखिए जो लोग मिठी मिठी बाते करते हैं मीडिया के माद्धम से और आपको यह लगता है कि उन्होंने बहुत बड़े काम कर दी हैं उनको तथा कदित आज हम नेता कहते हैं कि यह हमारे बड़े बड़े नेत हैं कि उनकी बातों में आज तक समाज अड़ा रहा लगा रहा जब जब उन पर कोई मुसीबत आई तो खड़े समाज खड़ा हुआ यह परसंड कहीं यह उठता है कि जो गरीब सोशित वंचित लोग हैं जो सर्क से उठकर आयोए लोग हैं मुझ जैसे लोग बाई चंसे कर जो गरीबी सोटकर उपर की तरह पाई जिनका बैक्ग्राउंड राजनेती से रिलेटेंड नहीं है जो लोग बाबा साव मेटकर फूले पैजार को पढ़कर के जाने हैं मतलब क्या है यह जिनको पता लगा है जो आज मजबूर से लड़ रहे हैं मतलब इतने नाम है कि मैं अगर नाम लेना सुरू करून पूरे देश के इंदर बहुत लंबी लिष्ट है बहुत लंबी इस अन्दाब मैंने आपके लिए हैं कि आप सब लोग जानते हैं कि जब पीसे जमीन के लेवल से उठकर लोग उपर आते हैं और सही में लोग तांतर की व्यवस्ता की बात कर लेकरव आप उन मेडिया नहीं पहुंच पाता म council यहां का पुलीस प्रसाशन नहीं पहुंच पाता लेकिन हमारे टीम पहुंचती है और नियाय दिलाने का काम करती है किसी बेट्टी के साथ गलत हुआ हो कि साथ जाती है चोस्द रहा हो हम Kollegin क कहा है कि हम हंद्र परसेंट न लेटब कर रोपढ़कर है हमने सिख्खा ते इसी परकुषिगा के लिए लड़ना ही को हमारा काम है लेकिन अगर ऊस्तापित नहीं इस्तापित हो कि इस देश के Pegną दाली इस्थापित और चले तो देखिए आप सब लोगों को साथ खड़ा होना पड़ा करना मजबूत करना पड़ाइगा देखिए आपने चड़िया देखी होगी चड़िया अपने खाने के लिए डाली डाली घूमती है इधर सो दरूरती घूमती है और चौंसे एक दाना कट्टा करती है तो हम वी वही लोग है विरासात सुने आपको मिला कोई आथा क्रीछी में बहुत कुछ मुल गया नहीं लिए विरासत में सुर्प एक चीज मिली शिक्सा बाबा साब मेटकर ने दिकार दिया और आफ और पादा पिता ने हम पर धन खर्रिश करके हम को स्कूल बेजा और सिक्सित किया ये चीज विरासत में मिली है ये जो चीज विरासत में मिली है इसी का परियोकर के आज हम लोग छोटे-छोटे घरों के लोग आज अन्यायत ते चारे के खिलाप आवाज उठा सकते हैं नायकि आवाज को करना पड़ेगा कि एक लाख लोग के बार खड़े हों लड़ाई लड़ रहे हों और एक व्यक्ति फूले सावं बेटकर की विचार धारा का संसेज अविधान सबाम बैठा हूँ बराबर है जब वह व्यक्ति वहां बैटकर आवाज उठाता है तो मैं कहता हूं कि सब हैं वह एक ऐसी सोचन की जगह है कि जहां पूरी ताकत लाएं बड़े पैमाने पर हैं भारते जन्ता पाल्टी कॉंग्रेस पर आरूप लगाती है कभी गेंद उसके पाले में कभी उसके पाले में पूछना चाहता हूं वंचित समाज के लोगों से कि आखिर कब तक आप ल आप से पहले भी बहुत सारे लोगों ने देश के आजादी से लेकर और तमाम पीछे आप ताक बुद्ध को देखिए कितना बड़ा अंदोलन इस देश के साथ साथ पुर्यों विस्व में चलाया आप सत्गुर एदास को देखिए कितना बड़ा अंदोलन चलाया आडमर आडमर वाद के खिलाब लगातार प्राहर संतकबीर गुनानक देव गुर्गासी दास यह तमाम जो है यह सब चीजे इनको समझने का परियास की है आज लोकतंत्र के अंदर सरकार हो परसासन हो को डरता है तो आपके सिरों की संक्या से डरता है वो लगातार चुनाव के समय हमें आपको लाधत देता है आपको अपने साथ मिला लेता है अब आपको में हमें ञीला लगाताई हमें आडमर वादी विवस्ता के लोग चाहिए जो नयाय को सही तरी के सस्थापित कर सके जो आज जो है किसी वेकी वेला अतकार हो जाए अगर सोर मचके शड़क पर दोगा ये तो वाज उठेगी वरना नहीं उठेगी जहां मेडिया मेडिया पुरा पुरा विकाव हो गया है जहां हर चीज को गुम्रा किया जाता है दिए बीच तारिक में जैपुन में एक आंदोलन है मैंने रेली सब्द कहा वो मैं लगता है कि मेरे मुझे गलत वो सब निकला वहाँ पर एक आंदोलन है जो उन हर बातों को हिसाब मांगना चाहता है वो चाहे जीतने रिमेगवाल हो वो चाहे हमारे साथी रैगर हो वो चाहे हमारे साथी वो भाई छोटा जिसको घरेका मटका चुने पर हत्या कर दी गई वह हो या वो कोई भी साती हो उसकी आवाज को बूलंद करने और न्याय मांगने जो है न्याय मिला नहीं है तो क्यों नहीं अब तक मिला अपनी एक ताकत को दिखाने कि हमारी इतनी आबादी है हमारी इतनी आबादी है कि अगर हमारा समाज एक बार एक जो ठोकर चल पड़े हमारा समाज एक बार एक जो ठोकर चल पड़े जिसको भवजन समाज कहते हैं जिसको फूले साम बेश्कर की विचाज़ारा का समाज कहते हैं देखिए अब आप लोगों को ये तैय करना होगा कि आप लोग बीजे पी कॉंग्रेस खिलते रहेंगे या फिर अपना दल अपना बल चुन करके इस देश की विवस्ता में सुधार करेंगे और वो जो सोशित वंचितों का जीवन हम सदा से जीते आ रहे हैं उसको खतम करने क करें यह तैया आपको करना मैं आपसे पील करता हूं तमाम साथियों से जहां तक भी मेरी आवाज जा पर आ रही है हाला कि मीमार्मी का जो में पेज है जिस पर अक्सर मैं आता हूं वो सरकार ने 21 जुलाई से बंद किया हुआ है लगातार और आज तक बंदी 21 जुलाई नहीं वो जब संसिकर आज़ा पर हमला हुआ था वो तभी बंद कर देता आज तक भी बंदी है तो मैं इस पेज के माद्यम से आप सभी साथियों से अपील करता हूं कि 20 अगस्त को जयापुर पहु के ट्रेडू में चलिए में बाइकों से चलिए जो विवस्थित लोगें विवस्था ठक्ते हो गाडियों आपर पर करमचारी काम करते हैं वो विवस्था की जिए उन साहि इक है पूँआ पूच्ञ सकते हैं दिनके पास नचाध है का ला साथ भी ? वारे अट्रोसिटी के खिलाब उठ रही जो आवाज है भी मार्मिय अजासावाज पाल्टी की उसको बुलंद कीजिए भाई चंसेकर आजाद जी की आवाज को बुलंद करने का काम कीजिए जिससे कि उन राजनेता को यह पता लग सके कि भारत में अब वंसानुगत राजने तकानत होगा बारत भी में गरीब सोचित वंचित वर्ग भी राजनेती कर सकता है और मैं कहता हूं कॉंग्रेश और बीजीपी के लोगों को भी यह नहीं कहता कि आप में सब लोग बुरे हैं सब लोग अच्छे हैं लेकिन नहीं जब कीचर में सब उतर जाएं तो सब लोगते हैं आप में भी जिसको लगता है कि नहीं लोगतंत्र कही ना काई खत्र में है जिसको भी लगता है कि आज की परजातान्त्र की व्यवस्ता जो है उसको बड़ा नुक्सान पहुंचाया आ रहा है जिसको यह लगता है कि नहीं सविधान का स्थित्र वाकई ही खत्रे में मैं तो उनको भी आमंत्रित करता हूं मैं उन तमाम राजनितिक समाजिक लोगों का मंत्रित करता हूं जो यह चाहते हैं कि भारत पुने सोने की चडिया बनकर उबरे राजस्थान के साथियों से मेरा विशेश अपील है कि हो सकता है बहुत सारे भार के साथ ही वाँ पहुँचें क्योंकि भाई चंसे का राजाज जी आज भारत के साथ साथ ही नहीं अन्य देशों में भी एक बुलंदवाज की रूप में जाने जाते हैं जिनका नाम आता है तो सरकारी आका जो है वो नयाएक परिक्रिया सच के अधार पर अपने आप सुरू कर देता है राइस्थान के साती जो लोग भार से जाएंगे उनका विशेश खेया लखें और राइस्थान के कौने कोने से आने वाले सभी सात्यों का राइस्थान के जैपूर के तीम के जो हमारे साती हैं वो सब लोग मजबूत जियान रखेंगे मुझे पूरी आसाई नहीं उम्मीद है कि 20 तारिक में राइस्थान नीला होगा और नियाय की आवाज को बुलंद किया जाएगा लोकतंतर क्या होता है ये बताए जाएगा और साथी साथ ये भी हुंकार भरी जाएगी कि अब अत्याचार नहीं सा जाएगा और अगर अत्याचार होगा तो भी मामी भारात एक तामिशन उसका मूँ तोड़ जवाब देंगे बाइचंसे का रजाजी उसका मूँ तोड़ जवाब देंगे हमारा परतेक कारेकरता परतेक पतादिकारी मूँ तोड़ जवाब देगा सब साथी तो मेरी अपील है मैंने पहले का आगी जैसे कि में पेज मंद है सब साथी इसको लाईव को शेर करने का काम जरूर करें जिससे कि हमारे तमाम कारे करता तो कि ये लाईव पहुंच सके और 20 थारिक में उठने वाली आवाज को बुलंद किया जा सके मुझे पूरी आसा है कि जो आवाज भी इस थारिक में मजबूती से उठ रही है वो राजिस्थान का राजनेतिक और समाजिक परिद्रस से चेंज करेगी परिवत्तन करेगी और ऐसे साथी जो सड़कों पर अंदोलन करते हैं जो लगातार सरकार की गलत नीतिक खिलाप रहते हैं जो अडंबर के खिलाप रहते हैं वो चुन करके आगे की और जाएंगे आप सभी लोग उनका कंदा मर्बूत करने का काम करेंगे आप सभी को मेरी और से करांतिकारी जैभीम जै जोहार, जै मंडल, जै सविधान, जै वारत